बाल वैज्ञानिकों, अब तक हम सजीवों व निर्जीवों के बारे में समझ गए हैं। We have understand about the living and non living organisms. इसके बाद सजीवों की प्रॉपर्टीज़, उनके गुणों के बारे में भी हम जान गए हैं कि all the living organisms need food. सभी सजीवों को भोजन की आवश्यकता होती है, होती है ना? All the living organism show growth. सभी सजीव वृद्धि दिखाते हैं। आज हम और विशिष्ट गुणों के बारे में जानेंगे। बच्चों, सभी सजीव सांस लेते हैं। All the living organisms breathe. Children, when we breathe in, we inhale the oxygen rich air, and when we breathe out, we exhale the carbon dioxide rich air. जब हम सांस लेते हैं तो हम ऑक्सीजन युक्त वायु अंदर लेते हैं और जब हम सांस छोड़ते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड युक्त वायु को बाहर निकालते हैं। सांस लेना श्वसन प्रक्रिया का ही एक भाग है। Breathing is a part of respiration process. Cow, guy, buffalo, भैंस, डॉग, कुत्ता, कैट, बिल्ली, इन सब की respiration यानी श्वसन प्रक्रिया आम मनुष्य की तरह ही होती है। वे भी वैसे ही सांस लेते हैं। आप आराम करते हुए जानवर के पेट को गौर से देखें। सांस लेने पर इसमें गति दिखाई दे रही है, मूवमेंट हो रही है। यह इसकी श्वसन प्रक्रिया है, respiration प्रोसेस है। Children, respiration is necessary for all living organisms. बच्चों, श्वसन सभी सजीव वस्तुओं के लिए आवश्यक है। In some animals exchange of gas is in different way. कुछ जंतुओं में गैस के आदान प्रदान का तरीका अलग हो सकता है। For example, earthworm breathe through its skin. उदाहरण के लिए केंचुए अपनी त्वचा से सांस लेते हैं। Fish have gills to breathe the oxygen dissolved in water. मछलियों के गिल होते हैं जिनकी मदद से वे जल में घुली हुई वायु में ऑक्सीजन को अवशोषित करते हैं।
Children, even plants also respire. बच्चों, यहाँ तक कि पौधे भी श्वसन करते हैं, वे भी सांस लेते हैं। The respiration process in the plants is completed through leaves. पौधों में श्वसन प्रक्रिया पत्तों द्वारा पूरी की जाती है, यानी पत्ते ही सांस लेते हैं। Tiny pores of leaves take air in and use the oxygen and release carbon dioxide. पत्तियों के छोटे-छोटे छेद, जिन्हें हम रंध्र कहते हैं, वायु को अंदर लेते हैं और ऑक्सीजन का उपयोग करने के बाद कार्बन डाइऑक्साइड युक्त वायु को बाहर छोड़ देते हैं। बच्चों, जरा ध्यान दें, हम कह रहे हैं कि पौधे भी सांस लेते हैं और सांस में वे ऑक्सीजन को लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं। आप सोच रहे होंगे कि हम आपको ये बताते हैं कि पौधे कार्बन डाइऑक्साइड को लेते हैं और ऑक्सीजन को छोड़ते हैं, तो ये भी बात सही है। सांस लेने के लिए वे ऑक्सीजन ही लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, जबकि भोजन बनाने के लिए वे वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड गैस लेते हैं और बदले में ऑक्सीजन छोड़ते हैं। Plants make their food only in daylight. पौधे अपना भोजन सिर्फ दिन की रोशनी में ही बनाते हैं। Whereas respiration process continues 24 hours, जबकि उनकी श्वसन प्रक्रिया, सांस लेने की प्रक्रिया चौबीसों घंटे जारी रहती है। पौधों द्वारा भोजन बनाने की प्रक्रिया में छोड़ी गई ऑक्सीजन की मात्रा उन्हीं पौधों द्वारा सांस लेने में की गई ऑक्सीजन के उपयोग से बहुत अधिक होती है। यानी पौधे सांस लेने में थोड़ी सी ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं, जबकि भोजन बनाते समय बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन छोड़ते हैं। Next is all the organisms respond to stimuli. सभी सजीव उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया करते हैं।
प्यारे बच्चों, जब आप छुई मुई के पौधे को हाथ लगाते हैं तो पत्तियाँ शर्मा कर बंद हो जाती हैं।
While walking barefoot, if we suddenly step on a sharp object like a thorn, how do we feel? जब हम नंगे पैर टहल रहे हों और हमारा पैर अचानक ही किसी कांटे या नुकीली वस्तु पर पड़ जाए तो हमारी अनुक्रिया कैसी होगी? और हम अपना पैर तुरंत वहाँ से हटा लेते हैं। इसी तरह इमली या खट्टे को देखते ही हमारे मुंह में पानी आ जाता है।
When we suddenly move to sunlight from a dark place, our eyes shut automatically for a while till they adjust to change brightness. जब हम अचानक ही अंधेरे से तेज धूप वाले क्षेत्र में आते हैं तो हमारी आंखें अपने आप ही कुछ देर के लिए बंद हो जाती हैं, जब तक कि वे तेज प्रकाश की अभ्यस्त नहीं हो जाती। इन सब परिवर्तनों से हमें ये पता चलता है कि हम बदलाव के लिए अनुक्रिया करते हैं। वातावरण में होने वाले इन परिवर्तनों को उद्दीपन कहते हैं। Changes in our surroundings that makes us respond to them are called stimuli. When we walk towards a bird, it fly away. जब हम किसी पक्षी की ओर बढ़ते हैं तो यह उड़ जाता है। Children, plants also respond to stimuli. बच्चों, पौधे भी उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया करते हैं। कुछ पौधों के फूल सिर्फ रात को ही खिलते हैं, जबकि कुछ पौधों के फूल शाम होते ही बंद हो जाते हैं, जैसे कि सूरजमुखी। In some plants like mimosa, commonly known as touch me not. कुछ ऐसे भी पौधे हैं जिन्हें हम गुल मेहंदी या छुई मुई के नाम से जानते हैं। Their leaves close or fold when someone touch them. उनकी पत्तियां बंद हो जाती हैं या फोल्ड हो जाती हैं अगर कोई उन्हें छुए। ऐसा लगता है कि मानो वे हमसे शर्मा रही हों। आइए एक एक्टिविटी करते हैं, एक गतिविधि करते हैं। एक कमरे की खिड़की जिसमें दिन के समय ही धूप आती है, सूर्य का प्रकाश आता है, उसके पास एक पौधे का गमला रखिए। कुछ दिनों तक इस पौधे को लगातार पानी देते रहें। आप देखेंगे कि ये पौधा सीधे ऊपर की ओर वृद्धि नहीं कर रहा है, बल्कि खिड़की की ओर इसके पत्ते और टहनियाँ मुड़ गई हैं, क्योंकि इसे वहाँ से सूर्य का प्रकाश प्राप्त होता है। इससे हम ये जान गए हैं कि पौधे भी उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया करते हैं। कल हम सजीवों में उत्सर्जन, एक्सक्रीशन इन Organisms के बारे में जानेंगे।